सफलता किसी इंसान को आसानी से नहीं मिलती है, वहीं किसी को बहुत कड़ी मेहनत के बाद भी नहीं मिलती है। इसका लिए आपको ये तीन आदतें छोड़नी पड़ेंगी। इसके बाद मां लक्ष्मी आपसे प्रसन्न होंगी और उनके आशीर्वाद से व्यक्ति सफलता की कुंजी को प्राप्त करें। दुनिया भर में हर कोई आदमी सफल होना चाहता है, चाहे वो मेहनत करे या ना करे, लेकिन बता दे कि जीवन में वही इंसान सफल हो पाता है जो हमेशा अच्छी आदतों का अपनाता है। सफलता पाने के लिए अपने जीवन में अच्छी चीज़ों का हिस्सा बनना जरूरी होता है। जो इंसान अपने जीवन में अच्छी चीज़ों से जुड़ा रहता है, उसे सफल होने से कोई नहीं रोक सकता है। वहीं ऐसे लोगों को माता लक्ष्मी का भी आशीर्वाद मिलता है। जीवन में सफल होने के लिए तीन बातों का विशेष ध्यान रखना बेहद जरूरी होता है। सफलता की राह में आलस सबसे बड़ा रोड़ा है। आलस के कारण आदमी कोई भी कार्य अच्छे से नहीं करता है। काम को टालने की आदत के कारण ऐसे लोगों को असफलता मिलती है, जो कि बाद में दुख का कारण बनती है। आलसी लोगों पर मां लक्ष्मी की कृपा भी नहीं रहती, क्योंकि अपने आदत कारण ऐसे लोग लाभ के अवसरों को खो देते हैं। पुराने जमाने की बनाई गई कहावतें हमेशा सटीक बैठती हैं। वैसे ही लालच सफलता की राह में दूसरा सबसे बड़ा रोड़ा है। बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि लालच बुरी बला है। लालची व्यक्ति अपने इस अवगुण के कारण कभी भी संतुष्ट नहीं रहता है और उसका चित्त हमेशा व्याकुल रहता है, इसलिए वह कभी सफल नहीं हो पाता। लालच करने वाला व्यक्ति हमेशा अपने स्वार्थ की बात करता है। वहीं जो आदमी बात बात पर झूठ बोलता हो वो कभी सफल नहीं हो सकता। सफलता का अर्थ केवल धन कमाना या सुख सुविधाओं से परिपूर्ण होना ही नहीं है। जो व्यक्ति दूसरों के हितों की रक्षा करता है और सद्भावना से भरा रहता है, ऐसे व्यक्ति को हर जगह सम्मान मिलता है और ऐसे लोग सभी के लिए प्रिय भी होते हैं। ऐसे इंसान को सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। वहीं जो व्यक्ति अपने स्वार्थ के लिए झूठ का सहारा लेता है, ऐसा व्यक्ति जीवन में कभी सफल नहीं हो सकता है।